जय हिंद, स्वागत है आपका अपने Study 24 Jharkhand YouTube channel में। दोस्तों, Jharkhand board मैट्रिक और इंटरमीडिएट सहित क्लास 9 और 11 के छात्रों के बोर्ड परीक्षा 2021-22 को लेकर के आज दो दो महत्वपूर्ण लेटेस्ट अपडेट आए हैं, जो आज के दैनिक प्रभात खबर और दैनिक भास्कर दोनों न्यूज़पेपर में प्रकाशित हुआ है, जो हम लोग यहाँ पर स्क्रीन में देख रहे हैं, जिसमें दिया हुआ है कि बोर्ड परीक्षा की तैयारियां तेज, तिथि 20 तक हो सकती है जारी। वहीं दूसरा जो अपडेट हम लोग देख रहे हैं उसमें दिया हुआ है कि बोर्ड परीक्षा के पहले चरण की तिथि 20 के बाद आएगी, जनवरी में हो सकती है मैट्रिक इंटर की परीक्षा। तो दोस्तों, इन दोनों समाचार पत्रों में आपके बोर्ड परीक्षा को लेकर के क्या प्रकाशित हुआ है उसे हम लोग लाइन बाय लाइन देखें तो सबसे पहले प्रभात खबर में जो प्रकाशित हुआ है उसे देखते हैं। और इसमें जो हेडलाइन दिया हुआ है कि बोर्ड परीक्षा की तैयारियां तेज, तिथि 20 तक हो सकती है जारी। और इसमें आगे दिया है जमशेदपुर, यानी कि यह जो न्यूज है जमशेदपुर से प्रकाशित हुआ है। और इसमें आगे लिखा है कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल की ओर से होने वाले मैट्रिक और इंटर के पहले चरण की बोर्ड परीक्षा की तैयारियां शुरू हो गई है और इस बार दो चरण में परीक्षा ली जाएगी, ये हम लोग भी जान रहे हैं। आगे दिया हुआ है कि पहले चरण की परीक्षा की तिथि 20 दिसंबर तक जारी हो सकती है, 20 दिसंबर तक। पिछला जो न्यूज हम लोगों ने देखा था उसमें कहा गया था कि इसी सप्ताह के अंत तक जारी होगा, लेकिन आज के न्यूज़पेपरों में जो प्रकाशित हुआ है कि आपका जो तिथि है, रूटीन है, वह 20 दिसंबर तक जारी की जाएगी। आज आपका जो है 17 दिसंबर है और इसके बाद तीन दिनों तक, मतलब तीन दिनों के अंदर जो है आपका रूटीन जारी हो सकता है, सोमवार मंगलवार तक। दोस्तों, आगे हम लोग बढ़ें तो इसमें दिया हुआ है कि इसके बाद विद्यार्थियों को कम से कम 15 से 20 दिन का समय तैयारी के लिए दिया जाएगा, यानी कि रूटीन आपका निकलेगा 20 तारीख तक। इसके बाद आपको समय दिया जाएगा 15 या 20 दिनों तक, यानी कि आपका जो एग्जाम है जनवरी में हो सकता है, 15 जनवरी के आसपास तक। दोस्तों, आगे हम लोग बढ़ें तो इसमें जो दिया हुआ है कि इस फॉर्मूले के आधार पर पहले चरण की परीक्षा जनवरी 2022 से शुरू होगी, यानी कि मैट्रिक और इंटरमीडिएट सहित क्लास 9 और 11 के आप सभी छात्रों का एग्जाम जनवरी में होगा, ये इसमें लिखा हुआ है। दोस्तों, आगे हम देख, देखते हैं, हालांकि पहले यह परीक्षा 1 से 15 दिसंबर 2021 के बीच में होने वाली थी। मैट्रिक और इंटरमीडिएट के छात्रों का एग्जाम कब होने वाली थी? 1 से लेकर के 15 दिसंबर तक, लेकिन अध्यक्ष और उपाध्यक्ष नहीं रहने के कारण आपका एग्जाम जो है सही जारी शेड्यूल के अनुसार नहीं हो पाया। और आज के जो न्यूज में हम लोग देख रहे हैं कि आपका एग्जाम जनवरी 2022 में हो सकता है। इसके बाद आगे हम लोग बढ़े जो दिया हुआ है, लेकिन जैक के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की नियुक्ति में देरी की वजह से परीक्षा निर्धारित समय पर नहीं हो पाई थी, लेकिन अब उक्त पदाधिकारियों की नियुक्ति हो गई है, जिसके बाद अगले सप्ताह परीक्षा की तिथि घोषित कर दिए जाने की संभावना है। यानी कि आपका जो रुटीन है, प्रोग्राम है, वह अगले सप्ताह, आज शुक्रवार है, कल शनिवार, फिर संडे है, इसके बाद जो है आपका जो रुटीन है वो जारी किया जा सकता है। तो दोस्तों ये आज के दैनिक प्रभात खबर में प्रकाशित न्यूज था। इसके बाद दूसरा जो अपडेट हम लोग देखते हैं जो दैनिक भास्कर में प्रकाशित हुआ है, जिसमें दिया हुआ है जैक जनवरी में हो सकती है मैट्रिक इंटर की परीक्षा, बोर्ड परीक्षा के पहले चरण की तिथि 20 के बाद आएगी। और इसमें क्या लिखा हुआ है इसे हम लोग देखें तो दिया हुआ है एजुकेशन रिपोर्टर जमशेदपुर, यह भी न्यूज जमशेदपुर से ही प्रकाशित हुआ है। और इसमें दिया है कि झारखंड अधिविद्य परिषद जैक की ओर से मैट्रिक और इंटर के पहले चरण की बोर्ड परीक्षा की तिथि 20 दिसंबर तक जारी हो सकती है। 20 दिसंबर तक, यानी कि आज 17 है, 18, 19, 20, 3-4 दिनों के अंदर आपका जो रुटीन है वो जारी हो सकता है। और दोस्तों आपका रुटीन जैसे ही जारी होगा मैं इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको पूरा अच्छे ढंग से समझा दूंगा कि आपका किस दिन किस पेपर का एग्जाम होगा। इसीलिए आप सभी छात्र इस यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करके इसके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रख लीजिए ताकि मैं सही समय पर आपको हेल्प कर सकूं। दोस्तों आगे इसमें दिया हुआ है कि इसके बाद विद्यार्थियों को तैयारी के लिए 15 से 20 दिन का समय मिलेगा। इसमें भी वही चीज है। आगे की पहले परीक्षा 1 से 15 दिसंबर 2021 के बीच में होने वाली थी, लेकिन जैक के अध्यक्ष उपाध्यक्ष की नियुक्ति में देरी की वजह से परीक्षा निर्धारित समय पर नहीं हो पाई। तो ये हम लोग भी जान रहे हैं और अगला जो अपडेट था उसमें भी हमने देखा। आगे कि अब दोनों पदाधिकारियों की नियुक्ति हो गई है, ऐसे में अगला अगले सप्ताह परीक्षा तिथि घोषित होने की बात कही जा रही है। और आगे इसमें जो हम लोग देखते हैं कि जैक में इसकी तैयारी चल रही है। आपके एग्जाम को लेने को लेकर के जैक में प्रश्न पत्रों की छपाई हो या फिर परीक्षा केंद्र को निर्धारित करना हो या फिर जितने भी कार्य हैं वो पूरे तेज गति से चल रहा है अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के नियुक्ति के बाद। इसीलिए आप सभी जितने भी छात्र हैं आपको भी अपने परीक्षा की तैयारी पूरे तेज गति से करना है। दोस्तों आगे जो इसमें दिया हुआ है कि जैक में इसकी तैयारी चल रही है और जल्द ही परीक्षा का टाइम टेबल, एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। आपका रूटीन भी जारी होगा, आपका एडमिट कार्ड भी जारी होगा। और आगे की परीक्षा की तिथि घोषित नहीं होने की वजह से विद्यार्थी परेशान है। सचमुच में आप सभी जितने भी मैट्रिक इंटरमीडिएट के जितने भी छात्र हैं जिनका एग्जाम 1 से 15 दिसंबर के बीच होना था लेकिन नहीं हो पाया, तो आप लोग काफ़ी परेशान हैं। और आगे जो हम लोग देख रहे हैं कि क्लास एट, नाइन और इलेवन के छात्रों के परीक्षा तिथि के बारे में क्या लिखा हुआ है, तो इसमें जो दिया हुआ है कि कक्षा आठ, नौ और ग्यारहवीं की परीक्षा भी पंद्रह जनवरी से इकतीस जनवरी के बीच ली जाएगी। परीक्षा का पैटर्न पहले ही की तरह होगा और इन सभी परीक्षा में पूर्वी सिंहभूम जिले से अस्सी हजार से अधिक विद्यार्थी शामिल होंगे। तो ये जमशेदपुर के बारे में लिखा हुआ है, लेकिन पूरे झारखंड से मैट्रिक इंटरमीडिएट सहित क्लास एट, नाइन और इलेवन के छात्रों को जोड़ दें तो सोलह सत्रह लाख छात्र हैं जो इस बार का बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं। तो दोस्तों ये Jharkhand board के क्लास एट, नाइन, इलेवन, ट्वेल्व सभी छात्रों के लिए आज का बड़ा अपडेट था कि आपका जो रूटीन है, प्रोग्राम है, वह बीस तारीख तक निकलेगा और आपका जो एग्जाम है जनवरी में लिया जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप सभी Jharkhand board के छात्रों के लिए बिग अपडेट था, बड़ा अपडेट था। और ठीक इसी तरह से आपके लिए जो भी छोटे बड़े अपडेट होते हैं या फिर होंगे, मैं इस YouTube channel पर सही समय पर अपलोड कर दूंगा। इसीलिए आप सभी इस YouTube channel को सब्सक्राइब करके इसके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रख लीजिए। और दोस्तों यह वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल या फिर इंफॉर्मेटिव रहा हो तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।